सुशांत सिंह के जाने के बाद अब एक बार फिर इस सुसाइड केस में नया मोड़ आया है। आपको बता दें, अभी दो दिन पहले सुशांत सिंह के पापा और उनकी फैमिली ने मिलकर पटना पुलिस में सुशांत केस के चलते रिया चक्रवर्ती पर एफआईआर दर्ज करवाई है। जानकारी के मुताबिक ऐसा कहा जाता था कि सुशांत छः महीने से डिप्रेशन में थे और पुलिस इस बात की जानकारी निकालने में अब तक लगी हुई है। दरअसल सुशांत सिंह के जाने के बाद उनकी एक्स गर्लफ्रेंड अंकिता लोखंडे को भी गहरा सदमा लगा था, जिसके बाद से ही वो काफ़ी सैड हो गई थी। तब तक अंकिता ने चुप्पी साधे रखी थी, लेकिन अब उन्होंने सुशांत की मौत पर बात करते हुए खुलासा किया और कहा कि जब ये न्यूज़ आई थी कि सुशांत ने सुसाइड कर लिया, तब मुझे इस चीज़ को स्वीकार करने में बहुत समय लगा। मैं बताना चाहती हूँ कि सुशांत उस तरह का इंसान नहीं था, वो डिप्रेशन में हो, जिससे किसी चीज़ का दुख हो, वो सुसाइड कर ले। सुशांत की वैसी पर्सनालिटी नहीं थी, वो बहुत हैप्पी था। शायद मैंने और सुशांत ने इससे बुरी बुरी सिचुएशन वाली ज़िंदगी को फेस किया होगा, लेकिन जितना मैं उसे जानती हूँ वो इंसान डिप्रेस नहीं हो सकता। मैं सुशांत के जैसे इंसान को कभी नहीं देखा जो अपने सपने को पहले से लिख कर रखा करता था। वो बहुत ज़्यादा डायरी लिखता था। उस डायरी में उसने पाँच साल के बाद के सपने लिख रखे थे। उन सपनों को वो पूरा भी करता। जब ये बोला जाता है कि वो डिप्रेशन में था तो ये उस इंसान के लिए बहुत गलत शब्द थे। वो डिप्रेस नहीं हो सकता। वो किसी चीज़ को लेकर परेशान हो सकता है, लेकिन डिप्रेस नहीं। मैं डंके की चोट पर बोल सकती हूँ कि सुशांत डिप्रेशन में नहीं था। मैं नहीं चाहती कि लोग उसे एक डिप्रेस्ड इंसान के तौर पर याद रखें। लोग इसे एक हीरो के तौर पर याद रखें जो एक छोटे शहर से आया, अपना नाम बनाया, अपने दम पर ज़िंदगी जी। वो डिप्रेशन में नहीं था। जानकारी के मुताबिक सुशांत और अंकिता छः साल तक रिलेशनशिप में रहे। वो दोनों शादी करने वाले थे, लेकिन अचानक ही दोनों ने अपने रास्ते अलग कर लिए। दोनों ने ब्रेकअप कर लिया और अपनी अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ गए।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.